नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में टेक्नो पोवर 3 वर्सस इंफनिक स्मार्ट 6 प्लस का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, पोवर 3 में 6.81 इंच जबकी स्मार्ट 6 प्लस में 6.8 इंच की लेंथ मिलती है जोकी पोवर 3 से कम है Width की बात करें तो, Power 3 में 3.09 इंच जबकी Smart 6 Plus में 3.06 इंच की Width मिलती है जोकी Power 3 से कम है बात करें थिकनेस की तो, Power 3 में 0.37 इंच जबकी Smart 6 Plus में 0.34 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, Power 3 में 230 ग्राम्स, जबकि Smart 6 Plus में 202 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही, Ips LCD की डिस्प्ले मिलती है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, Power 3 में 6.9 inches जबकि Smart 6 Plus में 6.82 inches मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन, Power 3 में 1080 by 2460 और, Smart 6 Plus में 720 by 1600 मिलता है Screen to Body Ratio, Power 3 में 83.4 तीन प्रतिशत जबकि Smart 6 Plus में 83.7 तीन प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Power 3 में 389 pixel प्रति इंच जबकि Smart 6 Plus में 257 pixel प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Power 3 में 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Smart 6 Plus की बात करें तो इसमें 1 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो, Power 3 में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है और Smart 6 Plus की बात करें तो उसमें 4 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो दोनों फोन में Single Camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 Different Features मिलते हैं अई अब बात करते हैं Hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की Information देखते हैं Hardware में सबसे पहेले CPU जो की Speed के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं जी पी यू की बात करें तो पोवर 3 में माली G52 MC2 जबकी स्मार्ट 6 प्लस में पावर जी आट तीन दो शूनिय मिलता है चिप सेट की बात करें तो पोवर 3 में मीडियाटेक हिलियो G88 और स्मार्ट 6 प् प्लस में एक ही वैरियंट देखने को मिलता है जिसमें तीन गीगाबाइट रेम मिल जाती है बात करें इंटर्नल मेमरी जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं वो पोवर 3 में दो वैरियंट देखने को मिलता है जिसमें 64 गीगाबाइट 128 गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है ज जबकि Smart 6 Plus में अप्टू 512 GB है। ओपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो, Power 3 में Android V11 जबकि Smart 6 Plus में Android V12 देखने को मिलती है। Battery Power 3 में 7000 mAh जबकि Smart 6 Plus में 5000 mAh देखने को मिलती है। अई अब मेन फीचर को देखते हैं। Colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही। 3 Colors ओप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फोमशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Power 3 में 2 Variant देखने को मिलते हैं। जिसमें की 4 GB RAM 64 GB Storage के साथ 13,390 रूपीज, 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 12,999 रूपीज में मिलता है। और बात करें स्मार्ट 6 Plus की तो उसमें एक ही Variant मिलता है, जोकि 3 GB RAM 64 GB Storage के साथ 7,999 रूपीज में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो, दोनों फोन में 6 फाइदे और एक नुकसान देखने को मिलता है। Finally बात करें है result की तो, डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है, में कैमरा में पोवर 3 आगे है, फ्रन्ट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, पोफॉरमेंस में पोवर 3 आगे है, दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें ओपो A54 है, दुसरा रियल मी 9 प्रो 5G है, तीसरा शाउमी रेडमी 10A है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें शाउमी रेडमी 10T है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना